होस्पिटल बैग चेक्लिस्ट एक ऐसे महत्पूल चीज है जो कि बेबी डिलिवरी की प्रिपरेशन के लिए बहुत ही जरूरी है तो आईए इस वीडियो में हम जानते हैं कि अगर आप डिलिवरी के लिए जा रहे हों तो आपको अपने बैग में क्या क्या समान रखना चाहिए और ये डिलिवरी बैग आपको कब तयार करना चाहिए वेल्कम टू मैं यूट्यूब चैनल गाइने टॉक्पि डॉक्टर मनीशा इस वीडियो में हॉस्पिटल बैग में क्या क्या होना चाहिए ये जानते हैं जैसा कि मैंने पहले भी दूसरे वीडियो में बताया है कि जो डिलिवरी डेट होती है उसी डिलिवरी डेट पे बहुत कम महिलाओं की डिलिवरी होती है जायतर महिलाओं के delivery उस delivery date से पहले हो जाती है 9 महिने complete होने के बाद या 8 महिने में या किसी के delivery 9 महिने जो delivery date है उसके बाद भी हो सकती है तो कुछ ऐसा fix नहीं होता कि labor pains कब आएंगे delivery date हमारी क्या होगी तो better है कि आप इसके preparation पहले से ही करके रखें पहले से ही आप अपने delivery bag त्यार करके रखें जिसमें वो सारी जरूरी चीज़ें हो जो आपको delivery के वक चाहिए तक ही जब labor pains हो क्योंकि labor pains तो कभी भी हो सकते हैं दिन में रात में तो जब भी labor pains हो तो आपको इतनी confusion नहों कि मुझे क्या ले जाना है क्या नहीं ले जाना वो delivery bag आपका बना हुआ रखा होगा तो बस आपको वो delivery bag उठा के अस्पताल चले जाना है और labor pains कैसे होते हैं इन्हें कैसे पहचाना जाए normal pregnancy में gas का दर्द होता है infection का दर्द होता है इससे हम labor pains को कैसे differentiate करते हैं इसका वीडियो भी मैंने एक बना रखा है जिसका link मैंने description box में डाल रखा है आप उसे भी जाके देख सकते हैं तो जानते हैं कि delivery bag में क्या क्या होना चाहिए सबसे पहले जो गर्वती महिला है उसके समान की हम list बताएंगे दो जोड़ी आपके पास खपड़े होने चाहिए तो वो t-shirt और lower हो या आपका gown हो तीन सेट आपके underwears के होने चाहिए ब्रा एंड पैंटी जो आप यूज करते हों जिसमें comfortable हों उस type के आप जो sanitary pad रख सकते हैं आपके चपल होने चाहिए socks होने चाहिए क्योंकि कई बार delivery के बाद socks पहनाते हैं जब ठंडा मौसम होता है और scarf या stall होना चाहिए जिससे कि आप delivery के बाद अपने सर को cover करके रख सकते हैं फिर कुछ toiletries ऐसी हैं जो आपको अपने bag में रखनी है जैसे कि आपका tooth brush है toothpaste है moisturizing lotion, hair comb, lip balm और जो आपकी regular medications चल रही हो जैसे thyroid की हो गई वो आपको रखनी है उस bag में क्योंकि जब labor pains होंगा delivery का दिन होंगा उस दिन भी और next day भी hospital में आपको उसकी जरुरत पर सकती है face wash रखना चाहिए आपको कुछ ऐसे चीज़ें हैं जो आप पहले से नहीं रख सकते दो महीने पहले से आप अपने specs अपने contact lens नहीं रख सकते तो जो आपको end moment पे रखना है जो समान रह गया है आपके delivery bag में उसकी एक list बना के रख लीजे कि ये समान मुझे end moment पे रखना है और वो list आप उसे delivery bag में डाल सकते हैं फिर कुछ आपके important documents हो गए जिससे health insurance card या health insurance papers आपका debit या credit card और हो सके तो थोड़ा सा cash भी रख लीजे उस delivery bag में फिर आपका eye card हो गया आपका अधार card हो गया ये भी आप पहले से अपने delivery bag में रख लें डाक्टर का जो prescription paper है और आपके जो सारे previous health records हैं जो भी डाक्टर ने आपकी investigations कराई हैं वो सारे papers भी आप अपने bag में रख लीजे तकि जब आप delivery के लिए hospital जाएं तो डाक्टर को आसानी हो आपके सारे previous records वो check कर सके अब हम बात करते हैं कि newborn के लिए आपको क्या चाहिए होगा क्या कै समान रखना है तो two pairs आपको रखने पड़ेंगे उसके baba suit के और gloves mittens cap रखने पड़ेगी अगर तो summer season में expected है delivery तो cotton की cap चलेगी नहीं तो अगर winters में हैं तो woolen cap चलेगी फिर जो baby wrapping sheet है या blanket अगर winter season है तो blanket रखना पड़ेगा आपको newborn का जो blanket आता है वो रखिए कुछ baby के लिए जो newborn diapers होते हैं वो रखिए और एक steel की कटोरी और एक चमच वो भी रख लीजिए by chance अगर delivery के बाद कटोरी और spoon से feeding कराने पड़ी तो घर का कटोरी चमच सबसे better रहता है जो आपका partner है उनके लिए भी आपको कुछ समान रखना पड़ेगा क्योंकि वो भी आपके साथ 2 या 3 दिन तक hospital में रहेंगे तो 2 set आपके कपडों के होने चाहिए loose, comfortable हों वो जादा better है फिर चपल हो गई या shoes हो गई और spectacles हो गई उनके toothbrush, toothpaste और mobile, mobile charger ये सब आपके partner को ज़रुद पड़ेगी तो ये सब जो चीजें है ये आप पहले से ही अपने bag में तयार करके रख लेंगी तो जो end moment confusion है labor pains में देखे वैसे भी थोड़ी anxiety हो जाती है जो pregnant है लेडी उसमें भी उसके partner में भी घर में जो भी घरवाले हैं की labor pains चूरू हो गए हैं अब क्या होगा, अस्पताल जाना है इस सब anxiety में कुछ जरूरी चीजें न चूट जाएं इसलिए ये hospital का delivery bag होता है, तो इसको जरूर आप तयार कर लें और मेरी एक website है www.gynetox.com इस site पे मैंने ऐसे articles लिखे हैं जो की pregnancy और women health related issues से related हैं, तो अब वहाँ भी जाकर उन articles को पढ़ सकते हैं जिसका link मैंने description box में दे रखा है मेरा ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताईए आप मुझे और अगर आपके कुछ questions हों तो आप comment box में लिख सकते हैं, मेरे इस वीडियो को like करें, मेरे चानल को subscribe करें Thank you